आज की क्लास में हम कक्षा 12 प्राविधिक कला दीर्घवृत्त को बनाना सीखेंगे। हमारा प्रश्न है, दो संकेंद्री वृत्तों द्वारा दीर्घवृत्त की रचना करो जिसकी दीर्घ अक्ष 10 सेंटीमीटर और लघु अक्ष 8 सेंटीमीटर हो। तो फ्रेंड्स, हमारा जो दीर्घवृत्त होता है वो अंडे के आकार का होता है, जिसकी ये जो लाइन होती है, माप होती है, दीर्घ अक्ष कहलाता है जो ज़्यादा होती है, और जो कम वाली होती है लघु अक्ष ये कहलाता है। ये हमारी 10 सेंटीमीटर है और जो लघु अक्ष है ये 8 सेंटीमीटर है। इस प्रकार को हमको दीर्घवृत्त बनाना है। किससे बनाना है? हमारी कंडीशन है दो संकेंद्रीय वृत्तों द्वारा। संकेंद्रीय वृत्त कौन से होते हैं? अर्थात एक ही केंद्र बिंदु पर दो वृत्त, कुछ इस प्रकार से। इसका एक केंद्र बिंदु ये हो जाएगा और इसी से एक दूसरा वृत्त इस तरीके से। तो ये दोनों जो वृत्त हैं ये हमारे संकेंद्रीय वृत्त हैं। तो इनका प्रयोग करके हमको दीर्घवृत्त बनाना होगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम 10 सेंटीमीटर की एक लाइन ले लेंगे। ये हमारी 10 सेंटीमीटर की लाइन होगी, जो ये हमारी क्या होगी, दीर्घ अक्ष होगी। अब इस 10 सेंटीमीटर में से इसका हम केंद्र बिंदु निकालेंगे, अर्थात मध्य बिंदु। तो 10 है तो इसका आधा क्या हो जाएगा, 5। 5 जो हमारा होगा ये हमारा केंद्र बिंदु हो जाएगा। अब इससे हम चाहे तो प्रकार की सहायता से या फिर चांदे की सहायता से 90 डिग्री का कोण बना लेंगे। तो ये हमारा 90 डिग्री हो जाएगा, ये हमारा 90 डिग्री होगा और इसको हम फिर मिला देंगे। अब फ्रेंड्स, हमको लघु अक्ष बनाना है, तो हमारा लघु अक्ष कितना है, 8 सेंटीमीटर है। तो अर्थात हम 4 ऊपर होगा और 4 नीचे होगा, ये हमारा लघु अक्ष हो जाएगा। तो हम 4 सेंटीमीटर का प्रकार की सहायता से चाप मारेंगे। सबसे पहले इनका हम नामकरण कर लेंगे। ये हम मान लेते हैं ए, ये बी, ये ओ हो जाएगा। और 4 सेंटीमीटर माप लेकर केंद्र ओ से एक चाप लगाएंगे और नीचे भी ऐसे ये करेंगे, एक चाप नीचे भी लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारे लघु अक्ष हो जाएंगे। अब फ्रेंड्स हमको वृत्त बनाएंगे। तो वृत्त बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसकी माप ले लेंगे। ये 4 सेंटीमीटर है और इसको एक वृत्त, इससे एक वृत्त बना देंगे। ये कुछ इस प्रकार से वृत्त आएगा। फिर हम क्या करेंगे, जो ए और ओ के बीच की दूरी है इसको ले लेंगे और ए पर प्रकार की नोक रखकर एक और वृत्त बना देंगे।
कुछ इस प्रकार से हमारे दो संकेंद्री वृत्त मिल जाएंगे। अब इन्हीं की सहायता से हमको दीर्घवृत्त बनाना होगा। तो हम फ्रेंड्स क्या करेंगे, तो हम सबसे पहले एक चादर लेंगे और ओ केंद्र बिंदु को मानते हुए 30-30 डिग्री के कोण बांट देंगे इसको। तो यहाँ शुरू करेंगे, एक पॉइंट हमको यहाँ पर मिल जाएगा, फिर अगला 30 मिलेगा 60 पर, फिर अगला 90 पर, फिर अगला 30 मिलेगा हमारा 120 पर, फिर अगला हमको मिलेगा 150 पर। ये हमारे 30-30 डिग्री के कोण मिल जाएंगे। और पटरी की सहायता से इन सभी को हम डॉट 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 करके मिला देंगे। ये सब चारों तरफ हम करेंगे ऐसे। हम फ्रेंड्स नीचे भी मिला देते हैं, इनको हम 30-30 करके ऐसे मिला देंगे। जो हमको 30 डिग्री के जो पॉइंट मिले हैं इनको हम बाहरी वृत्त से मिलाएंगे। तो हम इस प्रकार से डॉट लाइन खींचेंगे, डॉट डॉट सभी को काटते हुए ये इस तरीके से। और ये भी पॉइंट हम ले लेंगे, इसको भी कुछ इस प्रकार से मिला देंगे ऐसे। इसको भी इस पॉइंट से 30 डिग्री का कोण बनाएंगे ऐसे। ये वाला पॉइंट को लेंगे और ऐसे मिला देंगे। इनका नामकरण कर देंगे, जैसे ये 1 2 3 4 5 6, ये 7 हो जाएगा, ये 8 हो जाएगा। अब नीचे वालों को भी नामकरण कर देंगे। नीचे वाले वृत्त के लिए ये 1 था तो हम इसको 1 डैश मान सकते हैं, ये 2 डैश, ये 3 डैश, ये 4 डैश, ये 5 डैश, ये 6 डैश और ये 7 डैश और ये 8 डैश। अब फ्रेंड अब यहाँ से ध्यान देने वाली बात है, क्योंकि अब हम यहाँ से अपना दीर्घवृत्त बनाना शुरू करेंगे। अब फ्रेंड्स जो हमारा 4 है और ये 5 है, इसको पटरी की सहायता से थोड़ा नीचे को बढ़ाएंगे। ये 4 को हम नीचे लाएंगे, 5 से मिलाकर पटरी रखकर डॉट डॉट करते हुए कुछ इस तरीके से, पूरा हमको नहीं लाना, बस थोड़ा सा। इसको भी हम ऐसे करेंगे, इसको थोड़ा ऊपर ले जाएंगे ऐसे ऐसे इसको भी करेंगे। 3 और 6 को भी ऐसे पटरी रखकर दोनों पॉइंटों पर ऐसे लाइन खींचेंगे नीचे की ओर कुछ इस तरीके से, और इसको भी ऐसे 6 वाले को भी ऐसे हम कर लेंगे। ऐसे ये जो हमारा 2 और 7 है इसको भी हम ऐसे पटरी दोनों पॉइंटों पर पटरी रखकर नीचे की ओर करेंगे इसको, और इसको ऊपर की ओर डॉट डॉट कर देंगे। और ये 8 है और जो 1 है इसको भी पॉइंट पटरी पर रखकर पॉइंटों को मिलाकर नीचे लाएंगे इसे। अब फ्रेंड्स ये जो डैश वाली है, जैसे ये हमारा ये पॉइंट जो है 2 डैश है, ये 3 डैश है, इनको भी इस तरह की पटरी रखकर पैरेलल हमको बाहर की ओर खींचना है। पॉइंट को मिला लीजिएगा पहले सही से, फिर बाहर की ओर खींचिएगा। तो यहाँ से रखेंगे तो इस तरह बाहर की ओर खींचेंगे, और इसको भी ये हमारा 2 डैश का पॉइंट है तो बाहर की ओर इसको भी खींचेंगे। ऐसे 1 डैश और 4 डैश के पटरी की सहायता से पॉइंटों को मिलाएंगे, फिर बाहर की ओर खींचेंगे। ये जो 4 डैश है ये इसको हम बाहर की ओर करेंगे। आपको इस तरीके से मिलाना है कि दोनों पॉइंट एक दूसरे पर कहीं भी कट करें। तो ये जैसे यहाँ पर हमारा कट कर रहा है, ऐसे इसको भी 5 डैश और 8 डैश को मिला देंगे बाहर की ओर। पॉइंटों को मिला लीजिएगा फ्रेंड्स सही से, बाहर की ओर इसको कट करेंगे, इसको भी लाएंगे बाहर की ओर। और ये हमारा जो 6 डैश और 7 डैश है इसको भी ऐसे ही कर लेंगे और इसको भी ऐसे ही कर लेंगे। अब फ्रेंड्स ये जो हमारे जो कटे हुए पॉइंट हैं ये हमारे पॉइंट मिल गए हैं। इन पॉइंटों की सहायता से ही हमको दीर्घवृत्त बनाएंगे। अब कैसे करेंगे, अब इन्हीं सभी पॉइंटों को हम मिला देते हैं। तो मिलाएंगे तो सबसे पहले हम यहाँ से ए से शुरू करेंगे, डॉट डॉट करते हुए सभी को मिलाते हुए जाएंगे। ये इस वाले पॉइंट से, ये हमारा क्या था सी, और ये वाला जो पॉइंट था ये डी, इस वाले पॉइंट से सभी होकर जाएंगे। तो हम यहाँ से ए शुरू करते हैं डॉट डॉट अच्छे तरीके से। अब यहाँ पर हमारे मिलाने का ही खेल है पूरा। यहाँ पर ऐसे मिलाएंगे, पहले डॉट डॉट करेंगे, सीधे नहीं करेंगे, पहले डॉट डॉट करेंगे, सी से होकर जाएगा और ये इधर आएगा कुछ इधर। मैं थोड़ा घुमा लेता हूँ इसको। ऐसे सभी पॉइंटों को मिलाते हुए ऐसे ही सभी पॉइंटों को मिला लेंगे। आप फ्रेंड्स इसके बाद मिलाने के बाद सही से गोला करते हुए इसको डार्क कर देंगे और डार्क करने के बाद हमारा दीर्घवृत्त बन जाएगा। डार्क करने के बाद हमारा कुछ इस प्रकार से हमारा दीर्घवृत्त बन जाएगा। और ये हमको दीर्घवृत्त बनाना है दो संकेंद्रीय वृत्तों की सहायता से, जो कि हमारा कंप्लीट हो चुका है। और अंत में हम इनकी मापों को दर्शा देंगे। जैसे हमारा ये दीर्घवृत्त था 10 सेंटीमीटर, तो हम यहाँ से ऐसे करेंगे इसको यहाँ से, और ये 10 सेंटीमीटर दिखा देंगे। और जो लघुवृत्त था हमारा 8 सेंटीमीटर था, यहाँ से लेकर यहाँ तक 8 सेंटीमीटर। ये हमारा दीर्घवृत्त बन के कंप्लीट हो चुका है।